सब्सक्राइब कर लीजिए अपने चैनल Tech Gyan Pitara को और बेल आइकॉन को भी दबा लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे प्रॉपर तरीके से पहुंचता रहे।
दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Tech Gyan Pitara में फिर से एक बार। दोस्तों आज मैं फिर से एक नया कैमरा और अच्छे कंटेंट के साथ आपके सामने उपस्थित हूं। आज मैं लेके आया हूं आपके लिए trueview का smart 4G 3 megapixel dome camera. दोस्तों ये trueview का कैमरा है और ये 4G sim supported camera है, यानी इसमें आप 4G का सिम लगा सकते हो। हो सकता है वो आइडिया का हो, हो सकता है वो एयरटेल का हो, हो सकता है वो जियो का सिम हो, कोई भी सिम आप लगा सकते हो इस पे। 4G SIM मान के चलो जियो के 4G SIM को आप लगा के इसको ऑनलाइन कर सकते हो और अपने मोबाइल पे देख सकते हो। इसका मतलब ये 4G SIM को सपोर्ट करता है, मेमोरी कार्ड को सपोर्ट करता है। 128 GB तक मेमोरी कार्ड इस पर आप लगा सकते हैं। इसका मॉडल नंबर चेक कर लो आप, ठीक है। इसका मॉडल नंबर कुछ ये है T18021AB। और इसमें जो इसकी थोड़ी डिटेल लिखी हुई है उसको देख लीजिए। यहाँ पे IR dome camera है, ये 3 मेगापिक्सल 4G 2A LED और 128 GB SD card को सपोर्ट करता है। और इसको मोबाइल पे कैसे ओपन करेंगे, कैसे सेट करेंगे इसको मोबाइल पे और कैसे इसको ऑनलाइन देखते हैं और इसके अंदर क्या क्या हमें मिल जाता है, चलिए फटाफट सेट करते हैं। चलिए दोस्तों मैं इसको अनबॉक्स करके दिखाता हूं आपको कि इसके साथ हमें क्या क्या मिल जाता है। अनबॉक्स करने से पहले मैं बता देता हूं कि दोस्तों हमारे जितने भी वीडियो होते हैं सब टेक्निकल है, थोड़ा ना थोड़ा आपके लाइफ में वैल्यू ऐड करने वाले वीडियो है, तो इसलिए थोड़ा सा भी आपको वीडियो अच्छा लगता है हमारा तो लाइक का एक बटन है, उसको लाइक कर दीजिए। पहले लाइक कर दीजिए, उसके बाद आगे बढ़ते, क्योंकि बीच बीच में मैं बोलूँगा आपको लाइक करने के लिए तो आप डिस्टर्ब होते हो, इसीलिए पहले लाइक कर दीजिए वीडियो को, उसके बाद हम आगे बढ़ते। तो दोस्तों आपने लाइक कर दिया ना वीडियो को, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसको मैं करता हूँ ओपन, इसको मैं निकाल देता हूँ। देखिए हमेशा मैं बोलता हूँ कैमरे के साथ इस टाइप के कैमरे के साथ इस टाइप का मैनुअल मिलता है, ठीक है। देखिए 4G dome camera है ना, trueview की तरफ से आ रहा है। इसमें आपको देखिए सब चीज़ इसमें क्लियर है कि सिम कहाँ लगाना है, है ना, सिम कहाँ लगाना है, कहाँ पे मेमोरी कार्ड लगाना है, IR race कहाँ पे है और कहाँ पे इसे पावर देना है और कौन से एप्लीकेशन के थ्रू डाउनलोड करना है, कौन सा एप्लीकेशन मोबाइल पे डाउनलोड करना है, वो हर चीज़ मैनुअल में लिखा रहता है। कहीं हमारे वीडियो से आपको समझ में नहीं आएगा तो आप इस मैनुअल को भी चेक कर सकते हो। हो सकता है आप कोई दूसरे कंपनी का इस टाइप का कैमरा खरीदे हो तो उसके साथ मैनुअल ज़रूर मिलता है, मैनुअल ज़रूर मिलता है, तो मैनुअल को पढ़ना मत भूलिए, ठीक है। इस टाइप का मैनुअल मिल जाता है और इस टाइप का हमें कैमरा मिल जाता है। कैमरा मैं सबसे पहले ओपन करके दिखाता हूँ आपको।
ये आपको कैमरा मिल जाता है इस टाइप से। देखिए ये है, देखिए दोस्तों ये है 4G SIM को सपोर्ट करने वाला trueview का स्मार्ट 4G 3 megapixel dome camera. इस टाइप के कुछ वाटरप्रूफ जैकेट आपको मिल जाते हैं ताकि इस कैमरे के साथ आपको इस टाइप के देखिए जो वायर लगा हुआ है इसमें एक लैन वायर का ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें इंटरनेट केबल लगा के आप इसे ऑनलाइन कर सकते हो। यहाँ पे आपको पावर देना है इस कैमरे को। यहाँ पे कहीं PoE switch के थ्रू आप कहीं इसको इंटरनेट केबल लगाएंगे PoE switch का तो आपको पावर देने की जरूरत नहीं है। नॉर्मल इंटरनेट का केबल लगाएंगे तो आपको पावर देना पड़ेगा। कहीं 4G SIM के थ्रू ऑनलाइन करना है इसको तो भी आपको पावर देना पड़ेगा। आपको यहाँ एक तीसरा चीज मिल जाता है, इसको आप जैसे ही ओपन करेंगे, देखिए मैं ये चीज है रीसेट बटन। जैसे आप इसको क्लिक करके रखेंगे 2-4 सेकंड 5 सेकंड तो आपका ये जो कैमरा है वो रीसेट हो जाता है। ठीक है, रीसेट करने का भी बटन यहाँ पे दिया हुआ है और इस टाइप का वाटरप्रूफ जैकेट आपको मिल जाता है। और भी देखते हैं इसके अंदर इस टाइप का कुछ वॉल माउंट के लिए आपको स्क्रूज मिल जाते हैं। ठीक है, इस टाइप के स्क्रू मिल जाते हैं आपको वॉल माउंट के लिए। और इसके अंदर कुछ भी नहीं है। ये क्वालिटी चेक सर्टिफाइड है, ये कुछ ये QA पास सर्टिफिकेट है trueview का। ठीक है, तो चलिए फटाफट इसको स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि इसमें कहाँ पे सिम लगेगा और कैसे ये ऑनलाइन होगा। दोस्तों देखिए, मैंने इसे इस कैमरे के साथ किसी भी प्रकार का एडॉप्टर आपके साथ नहीं आता है, ये एक माइनस पॉइंट है। इसके साथ कोई भी एडॉप्टर नहीं आता है। तो हम इसमें यूज़ करेंगे 12 वोल्ट 2 एम्पियर का। ठीक है, तो हमेशा इस कैमरे के लिए आप यूज़ करेंगे दोस्तों 12 वोल्ट 2 एम्पियर। लिख लीजिए, स्क्रीन में भी मैंने लिख दिया है कि 12 वोल्ट 2 एम्पियर। और ये भी कहां से आप इसे परचेस करेंगे उसका लिंक भी मैं ERD का नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां से आप इसको परचेस कर देंगे। और इसका प्राइस क्या है, देखिए मैं प्राइस डाल दिया हूं आपकी स्क्रीन में। इसका प्राइस है दोस्तों 4898 रुपये, यानी मुझे 4900 रुपया पड़ा हुआ है। ये पड़ा है ये कैमरा 4900 का ये कैमरा पड़ा है, है ना, विदाउट मेमोरी कार्ड और विदाउट ये एडॉप्टर के साथ। एडॉप्टर मेरे को अलग से खरीदना पड़ा है। तो देखिए यहाँ पे मैं पावर दूंगा और ये इसको लगाऊंगा बिजली पे। ठीक है, उससे पहले या इस पे हम चेक करेंगे कि मेमोरी कार्ड कैसे लगता है। तो मेमोरी कार्ड लगाने के लिए सिंपली आप इस कैमरे को बॉल को ओपन करेंगे। देखिए बॉल ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखिए बैक साइड में यहाँ पे आपको मेमोरी कार्ड और सिम लगाने का ऑप्शन होगा। देखिए निकालिए, देखिए थोड़ा सा दिखाओ, ऐसा करेंगे, हाँ दोस्तों यहाँ पे आप मेमोरी कार्ड लगाएंगे और यहाँ पे सिम लगाएंगे। उसको मैं थोड़ा सा लाइट जला के आपको दिखाता हूँ और भी क्लियर आपको हो जाएगा ऐसा। ये देखिए यहाँ पे आप सिम लगाने का ऑप्शन है, देखिए ये वाला सिम लगाने का ऑप्शन है और यहाँ पे मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन है। चलिए मैं आपके सामने यहाँ पे एक सिम लगा देता हूँ, 4G SIM. देखिए दोस्तों सिम को मैं कैसे इसके अंदर इंसर्ट कर रहा हूँ वो चेक करिए। देखिए सिम को मैंने ऐसे रखा है, सिम को देखिए sim card को मैंने ऐसे रखा है। अब इसके अंदर कैसे हम इंसर्ट करेंगे मैं बता रहा हूँ। डालिए sim card को, ये देखिए यहाँ पे sim card डल गया आपका, है ना। देखिए यहाँ पे sim card डल गया। जैसे ही मैं पुश करूंगा ये वापस निकल जाता है और थोड़ा सा आप दबा के रखेंगे ऐसे करके तो ये लग जाता है सिम। और मेमोरी कार्ड को कैसे लगाएंगे, देखिए मेमोरी कार्ड को भी मैं लगाता हूँ। 16 GB का मेमोरी कार्ड मैं यूज़ कर रहा हूँ इसके लिए। अभी ये मेमोरी कार्ड मैं यहाँ पे लगा दिया। ये देखिए मेमोरी कार्ड का भी वही ऑप्शन है, ठीक है, मेमोरी कार्ड का भी वही ऑप्शन है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये निकल जाएगा, थोड़ा सा पुश करेंगे तो वापस लग जाएगा, ठीक है। ये लग गया है आपका मेमोरी कार्ड और ये सिम लग गया है इस कैमरे में। अब इस कैमरे को करता हूं मैं फटाफट स्टार्ट। अब देखिए बॉल को मैं लगा दिया हूं ऐसे। अब इसको मैं देता हूं पावर, इसको मैं चालू करता हूं, है ना। इसका प्राइस मैं बता दिया हूँ 4898 रुपये, यानी 4900 का पड़ेगा आपको अमेजन में। नीचे लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप इसको परचेस कर सकते हो। चलिए फटाफट मैं इसको पावर देता हूं और इसको मोबाइल पे कैसे देखेंगे मैं फटाफट आपको बता देता हूं। ये पावर मैंने दिया, ये देखिए ये चालू हो गया कैमरा आपका। ये आपका LED light है और ये आपका स्पीकर है यहाँ पे, ठीक है। और ये है माइक आपका, ये दो LED light है। देखिए चालू हो रहा है, धीरे चालू होगा ये कैमरा।
Start 4G mode.
ये देखिए स्टार्ट 4G mode बोल रहे हैं। देखिए इसके लैन पोर्ट पे इस टाइप का, हाँ बस देखिए इसके लैन पोर्ट में इस टाइप का लाइट जल रहा है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है वो मैं बता रहा हूँ। इसको जैसी पावर देने के बाद आपको पहला स्टेप क्या करना है, जैसी मैं वीडियो जैसी कैमरे को मैं चालू किया, सबसे पहले चालू हो जाता है, ठीक है।
Start 4G mode.
और ये कनेक्ट, ठीक है, डिस्कनेक्टिंग बताता है।
The network is connecting.
सबसे पहले आपको क्या करना है, इसका रीसेट के बटन को दबा के रखना है। सबसे पहला स्टेप मैं दबा के रखता हूँ 10 सेकेंड,
4G network connection succeeded. Restore factory settings. The camera will restart automatically.
ठीक है। फैक्ट्री रीसेट हो गया है, कैमरा अपने आप रिस्टार्ट होगा। दोस्तों जैसे ही रीसेट कर लेंगे उसके बाद आपको आपके मोबाइल के प्ले स्टोर में जाना है, एंड्रॉयड के ऐप पे, है ना, एंड्रॉयड वाले फ़ोन में प्ले स्टोर में जाना है और वहाँ पे आपको सर्च करना है एप्लीकेशन क्या नाम से, ट्रू क्लाउड के नाम से, ठीक है। ये ट्रू व्यू का एप्लीकेशन है। इस कैमरे को ऑनलाइन देखने के लिए देख लीजिए ट्रू क्लाउड। इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है। मैंने तो डाउनलोड कर लिया है, ठीक है, मैंने डाउनलोड कर लिया है। मैं डायरेक्ट देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, आप पहली बार कहीं आप इस कैमरे को पहली बार कहीं इस कैमरे को आप अपने मोबाइल पे कनेक्ट कर रहे हो तो आपको हमेशा रजिस्टर में क्लिक करना है। देखिए रजिस्टर में नहीं, वरना आप दूसरी बार कहीं जब रजिस्टर होने के बाद जब आप इस एप्लीकेशन में आते हो तो अपना यूजर नेम और पासवर्ड डालेंगे और यहाँ पे कंफर्म करेंगे। तो मैं पहली बार इसे कनेक्ट कर रहा हूँ तो क्या करूंगा, रजिस्टर। याद रखिए पहली बार के लिए रजिस्टर करना है। यहाँ पे आप ईमेल आईडी और फोन नंबर से कर सकते हैं, मैं ईमेल आईडी से करता हूँ। नया यूजर हूँ तो मैं अपना ईमेल आईडी से इसको लॉगिन कर रहा हूँ और आप ईमेल आईडी आपके सामने यहाँ खुला हुआ है, आप देख सकते हो। ठीक है, जैसे ही मैं इसको कंफर्म करूंगा यहाँ पे एक मेल पे एक कोड आएगा जो अपने को रजिस्टर्ड करना पड़ेगा। चेक करिए, जैसे ही मैं इसको कंफर्म करता हूँ ईमेल आईडी डाल के, हटा दो थोड़ा इसको, दिखा लैपटॉप को। अब देखिए कोड, ये देखिए यहाँ पे एक मेल आने वाला है, है ना। ये देखिए कंपनी से देखिए तुरंत मेल आ गया। ठीक है, मेल एक्टिव। जैसे ही मैं इसको क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखिए your email activation code is 270864। ठीक है, ये वाले कोड को मुझे इस डिवाइस पे डालना है। तो फटाक से मैं इस देखिए पासवर्ड को डाल देता हूं, वेरिफिकेशन कोड को सबसे पहले डाल देता हूं। डालो 270864 0864। अब ये पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आया है तो मैं पासवर्ड बना देता हूं। दोस्तों मैंने वेरिफिकेशन कोड जो मेल पे आया है उसको यहाँ पे लिख दिया और यहाँ पे बना लिया हूं अपना पासवर्ड। ठीक है, पासवर्ड को बनाने के बाद मैं इसको करता हूं कंफर्म। याद रखिए जो भी ईमेल आईडी आप इसमें डाल रहे हो और जो पासवर्ड डाल रहे हो उसको एक डायरी में लिख के रख लो और वही ईमेल आईडी देना इसमें जो आप डेली चेक करते हो। ठीक है, जो आपका एक्टिव ईमेल आईडी है उसी ईमेल आईडी को देना। अब मैं इसको करता हूं कंफर्म। देखिए कंफर्म हो रहा है आपके सामने। ठीक है, और उधर ले जाओ ऐसे करके, हाँ ये देखिए इस टाइप का एनवायरनमेंट आपके सामने आ गया है और यहाँ पे लिखा हुआ है ऐड स्मार्ट डिवाइस। जैसे मैं यहाँ क्लिक करूंगा ऐड डिवाइस, देखिए ये QR code अपने आप बोल रहा है, ये जो कैमरा है स्कैन करने के लिए। आप कौन सा QR code को स्कैन करेंगे मैं बताता हूं आपको। देखिए कैमरे के यहाँ पे, ठीक है, ये QR code लिखा हुआ है। देखिए आपको और अच्छे से दिखाता हूं मैं। ये देखिए कैमरे पे लगा हुआ है QR code. ठीक है, इसको स्कैन करता हूं मोबाइल पे। देखिए इसी कोड को आपको स्कैन करना है। ये देखिए मैं स्कैन कर लिया हूं और देखिए कैमरे की आईडी भी आ गई है और इसको करता हूं मैं नीचे ऐड। जैसे ही मैं ऐड करता हूं, देखिए जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक किया हूँ तो यहाँ पे आ गया है कि कहाँ पे आपको इस कैमरे को लगाना है। तो मैं यहाँ पे फिर से ऑफिस से यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, ऑफिस सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे इसको कर देता हूँ कंफर्म। तो ये कैमरा देखिए आपके सामने चालू हो जाएगा।
ये देखिए ये कैमरा आपके सामने अभी चालू हो जाएगा। देखिए ये एक हो गया कंप्लीट प्रोसेस। अब इसको कंप्लीट पे क्लिक कर देता हूँ। देखिए ये यहाँ पे गॉट it कर दे। देखिए ये कैमरा चालू हो गया है।
रुको, कनेक्टिंग।
देखिए दोस्तों यहाँ पे जो कनेक्टिंग दिखा रहा है वही ऑनलाइन आता है। देखिए यहाँ पे ऑनलाइन आ चुका है कैमरा आपका। इस कैमरे में 4G SIM लगा हुआ है जिसके थ्रू ये ऑनलाइन है और उसको डायरेक्ट हम मोबाइल पे देख रहे हैं। देखिए थोड़ा सा लैगिंग है, शायद डेटा कनेक्टिविटी के कारण हो सकता है। देखिए इसमें टू वे ऑडियो है, सपोर्ट करता है, आप इस पर बात भी कर सकते हैं। इसकी क्लैरिटी आप चेक कर सकते हैं। थोड़ा बड़ा कर देते स्क्रीन को। ये देखिए, अच्छा ये कैमरे को ऐसे घुमा देता हूँ ऐसा। रुक जा रुक जा, तू मत घुमा कैमरे। ये देखिए ये इस टाइप से ये कैमरा दिख रहा है आपको, ठीक है। ये कैमरा आपका 4G SIM से कनेक्ट हुआ है और आपके मोबाइल पे दिख रहा है। सिंपल सा कनेक्टिविटी है, ज़्यादा इस पे कोई भी तामझाम नहीं है। आपको ईमेल आईडी डालना है, आपके ईमेल आईडी में एक वेरिफिकेशन कोड आ जाता है, उस वेरिफिकेशन कोड को आपको अपने एप्लीकेशन में डालना है। वो भी trueview का जो एप्लीकेशन मैंने बताया, मैं स्क्रीन में भी दिखा रहा हूँ, इस एप्लीकेशन में आपको डालना है। उसके बाद पासवर्ड क्रिएट करना है, उसके बाद आपका ये कैमरा हो जाता है ऑनलाइन, ठीक है। बहुत ज़्यादा चीज़ नहीं है। कल मैंने जो वीडियो बनाया था हिकविजन का इजविस कैमरे का, उसमें बहुत ज़्यादा टिपिकल था ऑनलाइन करना, बट इसमें तो ईजी है ऑनलाइन करना। तो कहीं आप trueview का कैमरा यूज़ कर रहे हो, ये देखिए, देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये कैमरा। रिमोट एरिया में भी इस कैमरों को लगा सकते हो जहाँ पे आपका इंटरनेट का कनेक्टिविटी नहीं आती है, जहाँ पे आपको सिंपली जियो का सिम अच्छे से काम करता है, वहाँ पे आप इसको लगा के कैमरे को ऑनलाइन देख सकते हो। देखिए बहुत अच्छा व्यू दे रहा है। ये 3 मेगापिक्सल का कैमरा है। देखिए 3 मेगापिक्सल का कैमरा, इसकी क्लैरिटी आप चेक कर लीजिए, है ना। अब इसकी रिकॉर्डिंग को आपको कैसे चेक करना है वो मैं आपको समझा देता हूँ फटाफट। देखिए दोस्तों कैमरे के नीचे इस टाइप के कुछ ऑप्शन दिख जाते हैं। ये तो रोटेट वाला कैमरा नहीं है, नहीं तो रोटेट भी होता है, है ना। दूसरे trueview के कैमरे जो रोटेट होते हैं उसके लिए ये फंक्शन है। नीचे में आपको दिखेगा यहाँ पे देखना साउंड, जैसे आप इसमें क्लिक करेंगे तो आप साउंड सुन सकते हैं, ठीक है। जहाँ पे कैमरा लगा है उसकी साउंड आप सुन सकते हैं। दूसरा यहाँ पे स्नैपशॉट है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये फोटो खींचा जाता है, ठीक है। फोटो आप खींच सकते हैं। फिर एक बार मैं फोटो खींचता हूँ, देखिए यहाँ पे मैं फिर फोटो खींचता हूँ, फोटो खींच सकते हैं। यहाँ से रिकॉर्डिंग कैसे चेक करना है मैं थोड़ा सा लेट में बताऊंगा। उससे पहले ये वाला एक राउटिंग का ऑप्शन देख लो, यहाँ ये वाला बटन दिख रहा होगा, देखिए तीर वाला, यहाँ पे मैं जैसे क्लिक करता हूँ इस टाइप का कुछ ऑप्शन आता है। जैसे मैं माइक्रोफोन में जैसे इसमें बोलना है कुछ तो आप इसको क्लिक करेंगे, है ना। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे माइक का आवाज़ आ जाता है। जैसे आप इसको क्लिक करके रखेंगे, देखिए आप बात कर सकते हैं, हेलो, हेलो भैया क्या कर रहे हो, हेलो हेलो हेलो, ठीक है। ये दोनों एक साथ है, ये दोनों एक साथ है मोबाइल और ये, इसीलिए हमिंग कर रहे हैं। अब बैक जाना है तो आपको यहाँ पे हैंग अप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे लाइट कंट्रोल का ऑप्शन है। देखिए दोस्तों यहाँ पे एक नीचे रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, ठीक है। ये रिकॉर्डिंग का ऑप्शन क्या है, जैसे मान के चलो अभी आपके कैमरे में कुछ हो रहा होगा, मान के चलो यहाँ पे मान के चलो कुछ गतिविधि हो रही होगी आपके कैमरे में और तुरंत आपको इस स्क्रीन को रिकॉर्ड करना है, तो यहाँ से आप स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से आप स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा लैगिंग है, शायद ये कनेक्टिविटी के कारण होगा, इंटरनेट के कनेक्टिविटी के कारण। देखिए बाकी तो परफेक्ट चल रहा है कैमरा और बहुत ही ज़्यादा क्लियर है कैमरा, ठीक है। देखिए रिकॉर्ड हो रहा है और मैं इसको जैसे ही बंद करता हूँ देखिए ये रिकॉर्ड फाइल सेव हो चुका है, ठीक है। बट आपको इसमें रिकॉर्डिंग कैसे चेक करना है, जैसे इसमें मेमोरी कार्ड लगा है, इस मेमोरी कार्ड की रिकॉर्डिंग को कैसे चेक करना है, चलिए मैं बताता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका कैमरा दिख जाता है, ये जो कैमरा आपको लाइव दिख रहा है, ठीक है। देखो ये जो कैमरा लाइव दिख रहा है आपको,
बैक करना है।
यहाँ से बैक करेंगे, ठीक है। देखिए ये कैमरा आपको लाइव दिख रहा है, है ना। तो यहाँ से आप करेंगे इसको बैक, जैसे आप इसको बैक करेंगे तो देखिए यहाँ पे एक 3 बिंदु वाला लोगो बना है। जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे देखिए स्नैपशॉट और रिकॉर्डिंग, जितने भी आप स्नैपशॉट लिए हो और रिकॉर्डिंग लिए हो देखिए यहाँ पे आपको आ जाता है। देखिए यही सब स्नैपशॉट लिए थे, है ना, और एक छोटी सी रिकॉर्डिंग बनाए थे अपन, ये वाली, ये रिकॉर्डिंग आ गई। देखो इसकी आवाज़ भी आ रहा है आपको, ये देखो ये रिकॉर्ड दिखा रहा हूँ मैं आपको, है ना। ये देखिए ये रिकॉर्ड दिखा रहा हूँ मैं आपको, है ना, जो आप रिकॉर्डिंग किए थे वो रिकॉर्ड दिखा रहा हूँ, इसमें आवाज़ भी रिकॉर्ड होता है। अब देखिए दोस्तों ये आप स्क्रीनशॉट और स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे देखेंगे। अब मैं आपको सिखाता हूँ कि इसकी मैं रिकॉर्डिंग कैसे चेक करेंगे। दोस्तों वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लग रहा होगा, वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लग रहा होगा तो लाइक जरूर कर दीजिए। नीचे लाइक का बटन है, कहीं अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार एक लाइक तो बनता है वीडियो के लिए। टेक्निकल वीडियो है, बहुत मेहनत लगता है दोस्तों, बहुत सारा सामान आपके लिए मंगाना पड़ता है मुझे, तो यार एक वीडियो को लाइक तो बनता है, लाइक करिए, आगे बढ़ते हैं। चलिए मैं आपको फटाफट बताता हूँ कि चेक करेंगे। रिकॉर्डिंग चेक करने के लिए सबसे पहले देखिए आप यहाँ पे लिखा हुआ है प्लेबैक, तो प्लेबैक में क्लिक करेंगे। जैसे प्लेबैक में क्लिक करेंगे देखिए ये आपका ये टाइमर आ गया है, ठीक है। ये देखिए ये टाइमर आ चुका है आपका। देखिए दोस्तों यहाँ से आप रिकॉर्डिंग चेक करेंगे, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपकी रिकॉर्डिंग चालू हो जाती है। देखिए यहाँ पे है ना। तो यहाँ पे इस कैमरे पे जो डेट और टाइम डला है वो गलत डला है, इसलिए यहाँ पे गलत टाइम दिखा रहा है अभी, है ना। अब इसके डेट टाइम को कैसे सेट करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। कैमरे के ये तो रिकॉर्डिंग चेक करने का ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पे जैसे आप डीवीआर में चेक करते हो वैसे यहाँ पे चेक करेंगे। जैसे आपको सवेरे शाम में 6 बजे का देखना है तो देखने शाम में 6 बजे का देखना है आपको तो 18 में कहीं भी क्लिक करेंगे तो आपको रिकॉर्डिंग दिख जाता है। बाकी 18 में कोई रिकॉर्डिंग है नहीं। देखिए यहाँ पे रिकॉर्डिंग है आपका, जहाँ पे कलरफुल है यहाँ पे वहीं पे आपकी रिकॉर्डिंग दिखती है। देखिए यहाँ पे ही आपकी रिकॉर्डिंग दिखेगी। यहाँ पे जैसे क्लिक करोगे कलर में, मैं आपके सामने थोड़ा सा स्लाइड करके कलर में लाता हूँ, देखिए रिकॉर्डिंग आपकी चालू हो गई है, ठीक है। ऐसे आप रिकॉर्डिंग आप चेक कर सकते हो। आगे मैं वीडियो बनाऊंगा और भी ज़्यादा रिकॉर्ड करके कि एक दिन में ये कितना जीबी रिकॉर्ड करता है, क्योंकि ये तो अभी भी मैं मंगाया हूँ, 2-3 दिन मैं इसको यूज़ करूँगा, उसके बाद आपको इसका एक्सपीरियंस आपको समझाऊंगा और बताऊंगा कि मेमोरी कार्ड में ये कितने दिन की रिकॉर्डिंग सेव करता है, यानी एक दिन की रिकॉर्डिंग के लिए कितना जीबी इसमें कंज्यूम करता है, वो भी मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो सबसे पहले मैं अब इसके बाद मैं आपको बता देता हूं कि इस कैमरे की डेट टाइम को कैसे आप चेंज करेंगे। देखिए दोस्तों, टाइम सेट करने के लिए आप कैसे करेंगे। टाइम सेट करने के लिए सबसे पहले आप देखिए ये लोगो में क्लिक करेंगे, है ना। यहाँ पे सेटअप है, देखिए, है ना। सेटअप पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे थोड़ा से बफरिंग होता है। देखिए दोस्तों, उसके बाद आप इसको जैसे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे टाइम सेटिंग का ऑप्शन है। जैसे आप टाइम सेटिंग में जाएंगे, टाइम जोन में जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके लिए इंडिया के लिए आ जाता है 5:30 का 30 कलकत्ता। जैसे मैं इसको क्लिक करूंगा, देखिए ये टाइम सिंक्रोनाइजेशन है। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे यहाँ पे तो आपका मोबाइल का जो टाइम है, है ना, वो जो मोबाइल का टाइम है, देखिए टाइम सिंक्रोनाइज सक्सीड, तो आपका जो मोबाइल का टाइम है वो ही टाइम आपका कैमरे का हो गया है, ठीक है। अब इसको यहाँ से सेव कर देंगे, ठीक है। अब सेव करने के बाद इसका डेट टाइम देखते हैं, 7:14 हुआ है यहाँ पे, तो इसमें भी 7 है, देखिए 7:14 है ना। थोड़ा सा जूम करके देखिए, बस बस हाँ बस वहीं देखिए आपका जो कैमरे का डेट टाइम है, देखिए आज 31 तारीख है, 7:14, तो 7:14 हो गया। देखिए ऊपर भी 7:14 है, 7:15 तो 7:15 यहाँ भी हो गया। यानी टाइम सिंक्रोनाइज ऐसा करना है आपको ताकि आपके मोबाइल का ही टाइम आपका कैमरे पे आ जाए, ठीक है। अब देखिए इस टाइप का है। अब इसको जूम भी करने के लिए आप सिंपली तरीके से आप इसको जूम कर सकते हैं। देखिए मैं आपको इसकी क्लैरिटी दिखाने की कोशिश करता हूँ, फुल स्क्रीन कर देता हूँ। ये देखिए इस देखिए कैमरे में दिख रहा है, ये कैमरे की फुटेज है। यहाँ पे जैसी आप जैसी इसको जो जूम करेंगे, ये देखिए ये आपको ऐसे जूम प्रोवाइड करता है। ठीक ठाक कैमरा है, यानी 3 मेगापिक्सल का कैमरा है। कहीं आपको ऐसे जगह में लगाना है जहाँ पे इंटरनेट नहीं है और जहाँ पे आपको सिम लगा के ऑनलाइन देखना है, हो सकता है जहाँ आपका कैमरा घर बन रहा होगा, खेत है कहीं पे, तो वहाँ पे लगा सकते हैं। ये indoor camera, इसी में आउटडोर कैमरा भी आता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। हटा, ये trueview का आउटडोर कैमरा है, ठीक है। इसको आउटडोर पे लगा सकते हैं, इसको इंडोर में लगाना है तो इसका नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका वीडियो बनाऊंगा, नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका वीडियो बनाऊंगा। इसीलिए मैं बार बार बोलता हूं कि हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करके रख लो, क्योंकि मैं हर दम कुछ ना कुछ नया आपके लिए कंटेंट लेके आता रहता हूं, कुछ ना कुछ अच्छे कैमरे मंगाता हूं मैं आपको। कहीं आपको सीसीटीवी कैमरे से रिलेटेड वीडियो अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को 100% सब्सक्राइब कर लो और नीचे जो बेल आइकॉन का बटन है उसको भी क्लिक कर लो, ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसके नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे प्रॉपर तरीके से आ जाए। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताइए। और इसका जो प्राइस है इस कैमरे का जो प्राइस है मैं दिखा देता हूँ इसमें स्क्रीन पे, इसको आप नीचे इस डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ से परचेस कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका वीडियो बनाऊंगा और आपको बताऊंगा कि आउटडोर में कैसे आप कैमरे लगाएंगे sim card के थ्रू, ठीक है। कहीं आपको खेत पे कैमरे लगाना है, खेत में या आउटर कहीं कैमरे लगाना है जहाँ पानी बरसात आता है वहाँ पे ये कैमरे लगा सकते हो। और सिंपली तरीके से देखिए ये क्या है, ये कौन सा कैमरा है, ये है trueview का ऑल टाइम कलर 4G camera, यानी रात में भी आपको कलर दिखेगा और ये 4G SIM को सपोर्ट करता है। और ये कितने मेगापिक्सल का है, 3 मेगापिक्सल का 4G SIM इसमें सपोर्ट कर देता है और H265 compression पे काम करता है। इसका मतलब इसमें जो मेमोरी कार्ड लगाएंगे उसमें रिकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा आएगी। मैं दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मेरा काम यहाँ पे खत्म हो जाता है और आपका काम शुरू हो जाता है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं और भी अच्छे कंटेंट के साथ आपके सामने आऊँगा। तब तक के लिए जय हिंद।